हेलो एवरीवन, makki ki roti खाने में जितनी tasty लगती है ना, उसे बनाना उतना ही मुश्किल भी लगता है। क्यों, सही कहा ना? लेकिन लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आपकी makki ki rotiयां बनेगी बिल्कुल गोल गोल, पतली, क्रिस्पी, कुरकुरी और मिनटों में ढेर सारी रोटियां बना पाएंगे। कैसे, चलिए इस वीडियो में देखते हैं। तो makki ki rotiयां बनाने के लिए मैंने यहाँ पर मक्की का आटा ले लिया है। फ्रेंड्स, मौसम के हिसाब से हमें अपनी डाइट में अन्न को चेंज करते रहना चाहिए। जैसे आजकल सर्दियां हैं तो हमें makki ki roti, बाजरे की रोटी ज़रूर खानी चाहिए। ये हमारी सेहत के लिए भी बढ़िया होती है क्योंकि इनकी तासीर गर्म होती है, तो सर्दियों में हमें गर्मी का एहसास भी देती हैं। तो यहाँ पर हमने मक्की का आटा जो है इसे छान लिया है और मैंने आधा किलो मक्की का आटा लिया है, जिसमें जाएगा तीन गिलास उबलता हुआ गर्म पानी। इस वीडियो को पूरा Step by step फॉलो करिएगा फ्रेंड्स, आप ना बहुत ही आसानी से बढ़िया सा ढेर सारी कम टाइम में makki ki rotiयां बड़ी आसानी से बना पाएंगे। तो अभी देखिए मैंने इसमें गर्म पानी डाला है ना, तो यहाँ पर आपको एक बात ध्यान देनी है कि जैसे ही हम आटे में गर्म पानी डालते हैं ना, तो उसे इंस्टेंटली चलाना शुरू कर देना है। आप किसी भी स्पैचुला से, किसी भी चम्मच से इस आटे को पानी में मिक्स करते जाएं। इसे ऐसे नहीं छोड़ना है क्योंकि अगर गर्म पानी में आटे के साथ में हम ऐसे ही छोड़ देंगे तो आटे में गुठलियां पड़ना शुरू हो जाएंगी। तो इस बात का आप ध्यान रखें। तो इसे इंस्टेंटली मिक्स करना शुरू कर दें, जैसा कि मैं कर रही हूँ। अब जब तक स्पैचुला से मिक्स कर सकते थे तब तक तो हमने स्पैचुला से मिक्स किया, लेकिन अब हम चेक करेंगे क्या हम इसे हाथों से मिक्स कर सकते हैं। लेकिन अभी भी आटा उतना गर्म लग रहा है कि अच्छे से बढ़िया से हाथों से नहीं मिक्स हो पा रहा है, लेकिन जितना जितना हम कर पाएंगे हाथ से उतना उतना हम मिक्स करते जाएंगे। मिक्स करते करते आटे में एक बहुत ही बढ़िया सी बाइंडिंग आना शुरू हो जाएगी। यहाँ पर फ्रेंड्स ध्यान दें कि हमें आटे को गरम-गरम ही मिक्स करना है, इसे पूरे तरीके से ठंडा नहीं होने देना है। अभी देखिए आटे में बहुत ही बढ़िया सी बाइंडिंग बन चुकी है। अब इस स्टेज पर हम आटे को कहीं भी ढक करके पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देंगे। यहाँ पर आप एक बात का ध्यान रखें कि आटे को ढक करके ही रखना है। तो हमने इसे प्लेट से ढक दिया है और पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसे सेट होने के लिए रख देंगे। पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं आटे को सेट होते हुए। देखिए बहुत ही बढ़िया सा मॉइस्चर इसमें क्रिएट हो चुका है और आटे की बाइंडिंग और भी ज़्यादा बढ़िया हो चुकी है।
एक बात का ध्यान रखना है कि इस आटे को हमें ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है। सॉफ्ट इन द सेंस कि इसे इसे ढीलापन नहीं होना चाहिए, इसे टाइट ही रखना है, लेकिन टाइट रखते हुए आटे को हमें बिल्कुल नरम गूंदना है। नरम मतलब कि इसमें बाइंडिंग अच्छे से क्रिएट होनी चाहिए। अब हम फिर से एक या दो चम्मच के आसपास गर्म पानी के छींटे लगाएंगे। ठंडे पानी का इस्तेमाल तो बिल्कुल नहीं करना है और इसे फिर से हम बिल्कुल स्मूथ सा गूंदते जाएंगे। जितना बढ़िया हमारा आटा गूंदेगा उतना ही बढ़िया फ्रेंड्स हमारी रोटियां बनेगी। यानी कि आटे को इतना अच्छे से गूंदिए कि जब गूंदते टाइम आटा हमारा टूटना नहीं चाहिए। जब ये कंसिस्टेंसी आ जाएगी कि आटा टूटेगा नहीं तो समझ लीजिए आटा आपका बहुत बढ़िया गूंद चुका है। अब आटा तो गूंद चुका है, लेकिन इसमें एक चिकनाहट भी आना ज़रूरी है क्योंकि मक्की का आटा थोड़ा रफ होता है। तो चिकनाहट लाने के लिए हम इसमें लगभग दो चम्मच के आसपास तेल ले लेंगे। आप बटर भी ले सकते हैं, देसी घी भी ले सकते हैं, ऑलिव ऑयल भी ले सकते हैं। तो अब इसको, इससे क्या है कि इस आटे में बहुत ही बढ़िया सी एक चिकनाहट भी आ जाएगी। तो बाइंडिंग भी आ गई, चिकनाहट भी आ गई, मॉइस्चर भी बढ़िया सा क्रिएट हो गया। तो हमारा जितना बढ़िया डो बनेगा उतनी ही बढ़िया हमारी रोटियां बनेगी। तो अब ये डो हमारा बहुत ही बढ़िया सा बन चुका है, बढ़िया सी बाइंडिंग आ चुकी है। अब इस डो को हम फिर से सेट होने के लिए लगभग 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। इससे हमारी रोटियां बहुत ही अच्छी नरम बन के आएंगी और बनने में भी इजी होंगी। तो अब फिर से हम इसे कवर करके रख देंगे। खुला बिल्कुल नहीं रखना है आटे को, नहीं तो आटा हमारा हार्ड हो जाएगा। 15 मिनट और हो चुके हैं आटे को रखे हुए। तो फ्रेंड्स देखिए जो डो की कंसिस्टेंसी है वो बहुत ही बढ़िया आ चुकी है, इसमें चिकनाहट भी आ चुकी है और जो इसका टेक्सचर है, बाइंडिंग है, बहुत बढ़िया आ चुकी है। अब हमने लोई ले लेनी है। जैसे हम पराठे के लिए लोई लेते हैं उस हिसाब से हमने लोई ले लेनी है, क्योंकि makki ki roti थोड़ी सी मोटी बनती है तो हमने इसलिए पराठे जैसे हम लोई लेते हैं उस हिसाब से लोई ले लेनी है। और जो आटा है उसको हमें खुला बिल्कुल नहीं रखना है, इसे हमेशा ढक करके ही रखना है। तो इसे हम ढक के रख देते हैं और चलिए फटाफट से अब बनाते हैं रोटी। हमने हल्का सा डो जो आटा है वो स्प्रिंकल कर दिया है, ये आप गेहूं का आटा भी स्प्रिंकल कर सकते हैं। और उसके बाद हम इसे जैसे हम नॉर्मल चपाती को बेलते हैं, बस ना कोई पेपर लगाने की ज़रूरत, ना कोई आपको हाथ से रोटियां बनाने की ज़रूरत, ना ही क्योंकि हाथ से बनाते हैं तो मोटी रोटी बनती है, उनमें टाइम भी ज़्यादा लगता है पकने में। इसमें रोटियां भी पक, पतली बनेंगी और आपकी जल्दी भी बन जाएंगी। मतलब यूँ कहिए जैसे आप चपाती बनाने के लिए फटाफट से बनाते हैं, सेकते हैं ना, तो वैसे ही आप makki ki rotiyan भी फटाफट से बना पाएंगे और पूरे परिवार को खुश कर पाएंगे फटाफट से रोटियां बना के दे के। अब यहाँ पर देखिए रोटी जो है आप चाहें तो गोल बनाना चाहें तो इसमें किसी भी शेप से आप जैसे कोई भी प्लेट वगैरह से आप इसे काट सकते हैं। तो यहाँ मेरे पास ढक्कन था, मैंने ढक्कन का ही इस्तेमाल कर लिया है और साइड में जितने भी बचे हुए डो है उसे हटा करके हम अलग कर लेंगे।
अब ये जो डो है इसको हम उसी में ही, जहाँ पर हमारा बाकी डो है उसी में ही कवर करके रख देंगे ताकि ये सूखे ना, और इसे फिर से रीयूज़ करेंगे रोटी बनाने के लिए। और ये देखिए हमारी फटाफट से पतली सी गोल एकदम रोटी बनके तैयार हो गई है। और हमने तवा पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था और इसमें रोटी को सिकने के लिए रख देंगे। अब कैसे पता करें कि रोटी हमारी जो है वो एक तरफ से सिक गई है? तो जो स्टार्टर्स बिगनर्स होते हैं उनको इतना आइडिया नहीं लग पाता है, तो आप यहाँ से जज कर सकते हैं कि ऊपर से जो रोटी है वो हमारी हल्की सी डार्क कलर में होना शुरू हो जाती है और जो किनारे हैं वो छोड़ना शुरू कर देती है रोटी। तो बड़ी आसानी से आप इसे पलट करके फिर दूसरी तरफ से भी पका सकते हैं। और इस तरीके से अब इस रोटी को हम अच्छे से सेक लेंगे। तो हम डायरेक्टली किसी भी स्टैंड को रखेंगे या फिर डायरेक्टली ऐसे कुकिंग गैस के ऊपर भी सेक सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक स्टैंड रखा है, इसके ऊपर अब हम उलट पलट करते हुए रोटी को चारों तरफ से सेक लेंगे। makki ki roti तवे के ऊपर नहीं पूरी तरीके से सिकती है क्योंकि ये हल्की सी मोटी होती है। वैसे तो उतनी मोटी नहीं बनी है, आप चाहें तो बिल्कुल चपाती जैसी पतली भी बना सकते हैं। सही में फ्रेंड्स आप ज़रूर ट्राई करिएगा इस ट्रिक को। और ये देखिए रोटी हमारी बढ़िया सा सिक गई है। अब फटाफट से सरसों के साग के साथ इस tasty tasty makki ki roti का आनंद लेते हैं। और देसी घी रोटी पर लगा दें क्योंकि रोटी सख्त होती है थोड़ी सी मक्की की, तो अगर आप देसी घी लगा देंगे तो और भी नरम हो जाएगी। फ्रेंड्स देखा ना, अब मक्की की रोटियां हो गई ना बनाना कितना आसान। तो जाइए फटाफट से किचन में सरसों के साग की रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर करी है और साथ में makki ki roti की रेसिपी भी, तो बनाइए और खाइए। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना भूलिएगा नहीं, फैमिली फ्रेंड्स में शेयर भी ज़रूर करिएगा, ज़रूर करिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।